3 October से हर नए कार में 6 airbags होना कमपलसरी हैं और नितिन गड़करी की मानो तो airbags की manufacturing cost सिर्फ 800 रुपे पर बैग हो जाएगी पर ये airbags इतने जरूरी क्यों होते हैं और ये काम कैसे करते हैं पर फटा-फट फॉलो कर दो अभी बताता है तो इन airbags का काम होता है आपको car crash के समय serious injuries से बचाना airbags एक thin nylon fabric होते हैं जो car के steering wheel, dashboard या door में folded होते हैं जैसे ही sensors crash detect करते हैं ये airbags inflators को signal देते हैं inflators में बहुत ही कम मात्रा में explosive materials होते हैं जिसके जलते ही hot gas produce होती है और ये gas airbags को millisecond में ही inflate कर देती हैं इस hot gas की वज़े से airbags unfold होकर cushion की तरह आपके steering wheel, dashboard और door को cover कर लेते हैं ताकि आप इनसे टकराए ना और आपको किसी भी तरह की serious injuries ना हो ये airbags frontal crash, side impact और rollover crashes में भी काफी effective होते हैं पर ध्यान रहे seat belts लगाना compulsory है ये seat belts के substitute नहीं होते हैं